The last of us का सिक्स्थ एपिसोड आ चुका है और सच में ये एपिसोड भी इसके बाकी के एपिसोड्स की तरह ही अमेजिंग है। जैसा कि हमने इसके पहले के एपिसोड में देखा था कि हेनरी और सैम दोनों की ही डेथ हो जाती है, जहां पे हम बहुत इमोशनल हुए थे। लेकिन इस सिक्स्थ एपिसोड में हमें जो कहानी दिखाई गई है वो उस इंसिडेंट के थ्री मंथ्स बाद की है, यानी सिंपली तीन महीने हो चुके हैं, लेकिन फिर भी जोल और एली अपने डेस्टिनेशन पे नहीं पहुंचे। लेकिन अब इस एपिसोड में उन्हें एक ओल्ड कपल मिला है जो उन्हें वेस्ट का रास्ता बताते हैं और रिवर ऑफ डेथ के बारे में भी बताते हैं, जिसमें उनका सिंपली ये कहना होता है कि रिवर ऑफ डेथ को अगर क्रॉस कर लिया तो आप कभी भी जिंदा लौट नहीं सकते। Now this is not because of infected और क्लिकर्स, बट उस एरिया में जो लोग रहते हैं वो बहुत खतरनाक है। वैसे इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें जो ओल्ड कपल दिखाया गया है वो मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा, क्योंकि इस एपिसोड में उनका छोटा सा ही सीन होने के बावजूद भी उनका वो सीन बहुत फनी है और उतना ही प्यारा भी है, जिनको देख के ऐसा लगता है कि उनके कैरेक्टर्स हमें आगे भी इस सीरीज में नजर आने चाहिए। लेकिन हम सब जानते हैं कि लास्ट ऑफ अस की सीरीज ऐसा बिल्कुल भी नहीं करती, क्योंकि ऑब्वियसली जोल और एली एक ही जगह पे नहीं रुक सकते, उन्हें कहीं पे पहुंचना है। पहुंचना है इन द सेंस जोल को अपने भाई को ढूंढना है और एली को लेके फायरफ्लाइज तक पहुंचना है, ताकि एली के ब्लड का यूज करके वो ये जो वर्ल्ड में इन्फेक्शन फैला हुआ है उसका क्योर बना सके। लेकिन वहां पहुंचने के लिए उन्हें सबसे पहले क्रॉस करना होता है रिवर ऑफ डेथ को, जहां से कभी कोई वापस लौटा नहीं। अब ये जो कहा जा रहा है कि वापस नहीं लौटा, तो हम यही सोचते हैं कि वहां पे अगर गए तो मर जाएंगे, लेकिन फिर हमें इस एपिसोड में पता चलता है कि वहां जाने के बाद लोग वापस क्यों नहीं लौटते। पहले जब जोल और एली उस रिवर को क्रॉस करते हैं तो उस एरिया के लोग उन्हें घेर लेते हैं और उन लोगों का किसी के अंदर अगर फंगल इन्फेक्शन है तो उसे डिटेक्ट करने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि हर किसी के पास वो इन्फेक्शन डिटेक्ट करने वाली मशीन तो नहीं होती ना। सो इनके पास एक डॉग होता है जो किसी के भी स्मेल से ये पता लगा सकता है कि वो इन्फेक्टेड है या फिर नहीं। और ऐसा ही जोल और एली के साथ होता है, यानी जब ये लोग उस डॉग को जोल और एली के ऊपर छोड़ देते हैं तो हम ऑडियंस की भी फट जाती है कि अब क्या होगा, क्योंकि हमें ये तो पता है कि जोल इन्फेक्टेड नहीं है, लेकिन हम ऑडियंस की इसलिए फट जाती है क्योंकि हम जानते हैं कि एली को दो बार इन्फेक्टेड लोगों ने काटा है। और उस सीन को भी इस तरीके से दिखाया गया है कि हम ऑडियंस भी सोचने पे मजबूर हो जाती है कि अब क्या होगा। लेकिन ऑब्वियसली एली उस फंगस से इम्यून है, जिसकी वजह से वो डॉग भी उस इन्फेक्शन को स्मेल नहीं कर पाता। जिसके बाद ये लोग जोल और एली को अपने सिटी में लेके जाते हैं, जहां पे जोल को अपना भाई टॉमी मिलता है। और सच में इस एपिसोड में हमें जोल और उसके भाई टॉमी के बीच में जितने भी सीन्स दिखाए गए हैं वो बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि हमें इस सीरीज के स्टार्टिंग से ही ये बताया जा रहा है कि जोल अपने भाई को ढूंढने के लिए बहुत ट्राई कर रहा है, बट अगर क्या हो उसे उसका भाई मिल जाए, लेकिन उसका भाई उसके साथ आना ही नहीं चाहे तो। और यही हमें इस एपिसोड में दिखाया गया है कि जोएल का भाई टॉमी अब जहां पे भी रह रहा है वो उसकी लाइफ सेटल कर चुका है, यानी वहां पे अब उसकी वाइफ भी है और उसकी वाइफ प्रेग्नेंट है, यानी कि टॉमी अब बाप बनने वाला है। और ऑब्वियस सी बात है कि ऐसे सिचुएशन में टॉमी कहीं पे भी नहीं जा सकता, लेकिन जोल के लिए हमें इसलिए बुरा लगता है क्योंकि वो बहुत टाइम से रेडियो के जरिए अपने भाई से कॉन्टेक्ट करने का ट्राई कर रहा था, लेकिन उसका भाई अपनी वाइफ की वजह से रेडियो से दूर रहता था। अब ऑब्वियस सी बात है कि जोल अपने भाई को ढूंढने के लिए इतनी सारी मुसीबतों से गुजर गया, लेकिन उसका भाई उसे ढूंढने के लिए कुछ भी ट्राई नहीं करता। सो ऑब्वियस सी बात है बुरा भी लगेगा और गुस्सा भी आएगा। और हाँ, इस एपिसोड में हमने जोल को फर्स्ट टाइम अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करते हुए देखा है, यानी वो इस एपिसोड में इतने इमोशंस फील करता है कि वो इमोशंस उसके हार्ट को भी बाउंड करने लगते हैं, यानी उसे पैनिक अटैक्स आते हैं। और यही चीज वो अपने भाई के पास भी रोते हुए एक्सप्रेस करता है। उसका ये कहना होता है कि वो अब अपनी एज की वजह से वीक हो चुका है और उसे हमेशा ये डर लगा रहता है कि वो एली को सेफ नहीं रख पाएगा या फिर उसकी वजह से एली की डेथ भी होगी, क्योंकि अब वो पहले जैसा स्ट्रांग नहीं रहा। इसलिए वो टॉमी से हेल्प मांगता है कि तुम उसे फायरफ्लाइज तक पहुंचाओ, यानी वो अपना मिशन टॉमी को देना चाहता है और एली की सारी कंडीशंस के बारे में वो उसे बता देता है। अब इसके लिए टॉमी तो राजी हो जाता है, लेकिन फिर हमें जोल और एली के बीच में एक इमोशनल सीन दिखाया गया है और वो सीन भी बहुत पावरफुल था। वैसे हमने pedro pascal की जोल के कैरेक्टर के लिए एक्टिंग तो देख ली, लेकिन एली के कैरेक्टर को प्ले करने वाली एक्ट्रेस बेला रैमसी की एक्टिंग हम उस सीन में देख सकते हैं। यानी अब तक the last of us के जितने भी एपिसोड्स आए हैं, सच में बेला रैमसी की एक्टिंग मुझे इस एपिसोड में बहुत पसंद आई। अब देखो, जोल ने जो मिशन टॉमी को दिया होता है वो मिशन उससे वो वापस ले लेता है और एली को लेके वो फायरफ्लाइज को ढूंढने निकल लेता है। और इस एपिसोड के एंड में जो होता है वो सच में हम ऑडियंस के लिए एक शॉकिंग चीज थी, जिसमें हमें ये दिखाया है कि फायरफ्लाइज के लैब को ये लोग ढूंढ तो लेते हैं, लेकिन वहां पे कोई भी नहीं होता। वो जगह पूरी की पूरी अबैंडन्ड होती है, यानी जो भी डॉक्टर्स वहां पहले रहे होंगे वो अब वहां पे नहीं है, वहां से निकल लिए। लेकिन फिर वहां पे चार पांच लोग चाकू और बेसबॉल बैट्स के साथ आते हैं, जिनमें से एक को जोल और एली दिख जाते हैं और वो उनपे अकेले ही हमला कर देता है। अब वहां पे उस हाथापाई में उस आदमी की बेसबॉल बैट टूट तो जाती है और जोएल भी उसे मार देता है, लेकिन फिर हमें ये रिवील किया जाता है कि उस बेसबॉल बैट का हैंडल जोल के पेट में गड़ा हुआ है और वो सीन देख के हम ऑडियंस की भी फट जाती है, क्योंकि जोल और एली उन दोनों से दूर तो भाग जाते हैं, लेकिन जोल का बहुत सारा ब्लड लॉस होने की वजह से वो अनकॉन्शियस हो जाता है, जहां पे हम क्लियरली देख सकते हैं कि एली की क्या हालत होती है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि जोल ही एली को प्रोटेक्ट कर रहा है और अगर जोल ही मर गया तो एली का क्या होगा, क्योंकि वहां पे हम सीधा सीधा देख सकते हैं कि एली बहुत डरी हुई है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि वो एक बच्ची है और उसे इस वर्ल्ड के बारे में कुछ भी नहीं पता, इवन उसे जहां पहुंचना है उसका रास्ता भी उसे नहीं पता। और एली के इस डर की वजह से हम ऑडियंस को भी डर लगता है कि अब एली अकेले क्या करेगी, और यहीं पे इस एपिसोड का एंड हो जाता है। और सच में ये एक बहुत अच्छा क्लिफ हैंगर था। वैसे हम सबको पता है कि जोल को यहाँ पे कुछ नहीं होगा और कैसे ना कैसे वो इस सिचुएशन से बाहर निकल ही जाएगा, लेकिन फिर भी मैं ये देखने के लिए एक्साइटेड हूँ कि एली इस सिचुएशन को अकेले कैसे हैंडल करती है और वो जोल को बचाने के लिए क्या क्या करती है। सो ओवरऑल इस एपिसोड में हमें बहुत सी चीजें रिवील की गई है और एक्टर्स के बीच में हमें बहुत से पावरफुल मोमेंट्स भी दिखाए गए हैं जो कि बहुत अमेजिंग है। और यही तो इस सीरीज की खास बात है कि ये सीरीज अपना टाइम लेती है और ऑडियंस को डिसअपॉइंट भी नहीं करती। सो हाँ, बाकी एपिसोड्स की तरह ही ये एपिसोड भी मुझे बहुत पसंद आया और आप लोगों को ये एपिसोड कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताना। साथ ही अगर आप लोगों को इस वीडियो में से थोड़ा सा भी कुछ पसंद आया होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे ही मूवीज रिलेटेड कंटेंट मेरे चैनल पे रोज आता है, तो सब्सक्राइब करना भूलना मत। सो मिलता हूँ ऐसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.